नमस्कार, मैं नियाज खान और आप देख रहे हैं NMF news. जर्मनी में चल रहे G7 में प्रधानमंत्री की मोदी की भौकाली पूरी दुनिया ने देखी। अमेरिका के राष्ट्रपति joe biden खुद चलकर पीएम मोदी से कैसे मिलने आए ये भी पूरी दुनिया ने देखी। जिसके बाद पीएम मोदी के पावरफुल शख्सियत की चर्चा हर तरफ हो रही है और फिर ये साबित हो गया है कि पीएम मोदी दुनिया में लोकप्रिय नेता बन चुके हैं। पीएम मोदी ने G7 के शिखर सम्मेलन के दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति joe biden, ब्रिटेन के पीएम boris johnson, फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो, कनाडाई पीएम justin trudeau के अलावा कई नेताओं से मुलाकात की। इन नेताओं ने बड़े ही गर्मजोशी से पीएम मोदी से मुलाकात की, जिसकी तस्वीरें सोशल मीडिया पर काफी वायरल हुई हैं। इन सब में सबसे ज्यादा जो तस्वीर वायरल हो रही है वो है joe biden की तस्वीर, जिसमें वो खुद चलकर पीएम मोदी के पास आ रहे हैं और फिर उनके कंधे पर हाथ रखी है। जिसके बाद पीएम मोदी ने भी उनका स्वागत करते हुए बड़े ही गर्मजोशी से मुलाकात की। इन तस्वीरों के वायरल होने के बाद लोग इस पर खूब प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं। यहां तक कि प्रतिक्रिया के मामले में पाकिस्तान भी पीछे नहीं है। पाकिस्तान के पूर्व राजनयिक और भारत में पाकिस्तान के उच्चायुक्त रह चुके abdul basit ने G7 की बैठक में भारत को बुलाए जाने के पीछे के कारणों का जिक्र करते हुए कहा है, अमेरिका और सदस्य देश भारत को रूस से दूर करना चाहते हैं, इसलिए उसे ग्रुप में तरजीह दी जा रही है। बासित ने कहा कि ऐसा हो सकता है कि आने वाले दिनों में भारत को G7 का सदस्य बनाया जाए। अपने YouTube channel पर जारी एक वीडियो में बासित ने कहा, हमारे नजरिए से दिलचस्प बात यह है कि सम्मेलन में भारत के प्रधानमंत्री को भी बुलाया गया है। इसमें कोई शक नहीं कि भारत एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था है। उन्होंने आगे कहा, अमेरिका के नेतृत्व में G7 के देश रूस पर दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द युद्ध खत्म कर दे, लेकिन वो अभी तक रूस पर पूरी तरह से दबाव डालने में नाकामयाब रहे हैं। अब ये देश किसी भी तरह से रूस की करीबी दोस्त भारत को अपने पाले में करना चाहते हैं। बहुत मुमकिन है कि भारत G7 का अस्थायी सदस्य भी बन सकता है, क्योंकि ना तो रूस और ना ही चीन इस ग्रुप का हिस्सा है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि भारत एशिया पैसिफिक में क्वाड का हिस्सा है और फिर पश्चिम एशिया में एक दूसरे क्वाड का भी हिस्सा है जिसमें अमेरिका है, इजराइल, UAE और भारत है। तो मुमकिन है कि भारत G7 का सदस्य बन जाए। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि अब दुनिया भी मोदी की ताकत का अब लोहा मान चुकी है और दुनिया की शक्तिशाली देशों को भी लगने लगा है कि दुनिया के समीकरण को स्थिर बनाने के लिए भारत का योगदान बहुत ही जरूरी है। भारत को चाह कर भी नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। तो दुनिया के दूसरे देशों की नजरों में जो भारत की छवि बनी है उस पर आप क्या कहेंगे, कमेंट करके जरूर बताएं।